डॉक्टर को भगवान का दर्जा दिया जाता है, ऐसे ही कोई भगवान नहीं कहता। जी हाँ, जिस बच्चे को सुनना बोलना नहीं बोल सकता है, नहीं सुन सकता है, अगर वो अगर Dr. Abhinit Lal जी के पास पहुंचता है तो वो सुन भी सकता है, बोल भी सकता है। जी हाँ, आज हम उन्हीं से बात करेंगे और जानेंगे कैसे सुन सकता है और कैसे बोल सकता है। ये तमाम बातें आज उन्हीं की जुबानी हम जानेंगे कि आखिर क्या ऐसा वो चमत्कार करते हैं जिससे जो बच्चा नहीं सुन सकता है वो भी सुनेगा। सर, हमारे चैनल में आपका स्वागत है।
नमस्कार।
किस तरीके से जो बच्चा नहीं सुन सकता है, नहीं बोल सकता है, इशारों से समझता है, आखिर क्या वजह है, कैसे आप इलाज करते हैं जो बच्चा सुन लेता है?
तो मैं कुछ ऐसा चमत्कार नहीं करता हूँ, ये एक स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट है जिसको कहते हैं कॉक्लियर इम्प्लांट। और ये सबको पता है कि जो बच्चे सुनते नहीं हैं वो बोलना नहीं सीखेंगे। सो सही उम्र में, मतलब कि 2 से 3 साल के अंदर या उससे भी कम उम्र में अगर इसका इलाज हो जाता है तो बच्चा नॉर्मल रूप से बोल सकता है और पढ़ाई कर सकता है और एक नॉर्मल ज़िंदगी जी सकता है। ठीक है।
लेकिन इसके कॉस्ट जो होते हैं इलाज के बहुत मोटे रकम आते हैं, जिससे गरीब परिवार के लोग आज भी गांव में इस तरह के बच्चे पैदा होते हैं तो ख़ास तौर पर उनके पेरेंट्स जो हैं उतना पैसा इकट्ठा नहीं कर पाते, इलाज नहीं होता है। लेकिन आपके पास आने के बाद उनके क्या ऐसे उपाय आप करते हैं?
सो कॉक्लियर इम्प्लांट का सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है कि कॉक्लियर इम्प्लांट जो, अ, का कॉस्ट 6.5 लाख रुपया है। तो, अ, अ, सो इसमें हम लोग को संस्था जो गैर, अ, नॉ-, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है उनका, अ, सहयोग है और गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट स्कीम्स के अंडर हम लोग ये ऑपरेशन करते हैं, जिसमें ये इम्प्लांट का खर्चा, ऑपरेशन का खर्चा, अ, नहीं लगता है पेशेंट को। हमें सिर्फ चाहिए कि माँ बाप वो बच्चों को हमारे पास लाएं और उनका सहयोग चाहिए, because operation के बाद भी बच्चे को थेरेपी लेना पड़ता है जिसको ऑडिटरी वर्बल थेरेपी कहते हैं। वो अल्ट-, वो मिनिमम 2 साल तक चलता है, ठीक है। और 2 साल तक माँ बाप को हमारे क्लिनिक में लाना पड़ेगा रे-, हफ्ते में 3 बार, जिसमें थेरेपी लेना पड़े, जिसमें उनको हम लोग ट्रेनिंग देंगे, एक टाइप का कोचिंग करेंगे। Because सोचिए कि जब बच्चा जब पैदा होता है तब से ही एक नॉर्मल बच्चा सुनने लगता है, और ये बच्चा जब तक उसका इलाज नहीं हुआ है तब तक वो सुना नहीं। सपोज हम लोग ने 2 साल में उसका कॉक्लियर इम्प्लांट किया, तब जाके वो पहली बार वो सुनने लगेगा। तो 2 साल उसका गैप हो गया है। 2 साल को गैप मेकअप करने के लिए उसको हम लोग को थेरेपी या कोचिंग करना पड़ेगा, जिसको ऑडिटरी वर्बल थेरेपी दे-, बोलते हैं।
तो वो थेरेपी के लिए हमारे पास आना पड़ेगा हफ्ते में 3 बार, एंड वो थेरेपी ही काफ़ी उसका रिजल्ट हम लोग को बताएगा कैसा रिजल्ट।
क्या उम्र सीमा होती है उस तरह के बच्चों में?
सो, uh, मैक्सिमम हम लोग uh, बोलते हैं कि 4 साल के अंदर में इलाज कंप्लीट हो जाना चाहिए। ठीक, जितना ज़्यादा एज बढ़ते जाएगा उतना रिजल्ट आने की संभावना कम हो जाता है। Because सोचिए, ब्रेन जब पैदा होता है तो रैपिडली वो डेवलप हो रहा है, और अगर हम लोग, अगर उस सुनने का उसको ब्रेन में स्टिमुलस नहीं मिल रहा है तो वो एरिया वो श्रिंक कर जाएगा उसका, एंड वो होठ पढ़ना सीख जाएगा, इशारों से समझना सीख जाएगा, और वो काफ़ी सुनने का, सुनने की भाषा, जो स्पीच, जो हम लोग को इंसानियत होने के नाम पे जिस जो हम लोग का स्पीच है, वेरी एसेंस ऑफ ह्यूमैनिटी जो है, जो हम लोग स्पीच बोल सकते हैं, वो नहीं डेवलप हो पाएगा उसका। अगर सही उम्र में इलाज, मतलब 2 साल के अंदर उसका ऑपरेशन होना है, 2 साल एंड चार, 2 साल और उसको थेरेपी लेना, मतलब 4 साल में उसका कंप्लीट ट्रीटमेंट हो जाना चाहिए, सो that 5वें साल वो एक नॉर्मल स्कूल जा सकता है।
ये इसके लिए आपके पास कैसे संपर्क करेंगे और सरकार से कैसे मदद मिलेगी?
हाँ, सो सबसे पहले तो बच जब पेशेंट आते हैं, जब बच्चे आते हैं ऐसा, उनके लिए हम बेरा टेस्टिंग करते हैं, जिसको कहते हैं जो एक टाइप का टेस्ट होता है जो उसको सुनने की क्षमता हम लोग टेस्ट करते हैं। इसके अलावा सीटी स्कैन, एमआरआई, कान का सीटी स्कैन और एमआरआई करके देखते हैं, और एक हियरिंग एड लगा के हम लोग उसका टेस्ट करते हैं कि हियरिंग एड से कितना फ़ायदा हो रहा है बच्चे को। एंड उसके बाद एक निष्कर्ष में हम लोग आते हैं कि इस बच्चे को कॉक्लियर इम्प्लांट ही करना ज़रूरी है और इसीलिए इसका, इस कॉक्लियर इम्प्लांट इसके लिए बेस्ट इलाज है। एक बार उस निष्कर्ष में जब हम आ गए तब हम सरकार से मदद मांगते हैं या गैर संस्था ऑर्गेनाइज एनजीओ से हम लोग मदद मांगते हैं। तो वो हमारे लिए इम्प्लांट का खर्चा और थेरेपी और सर्जरी का खर्चा हमें दे देती है।
तो आप तक कैसे संपर्क करेंगे, संपर्क करने का क्या उपाय है?
हाँ, सो हाँ, मैं, मेरा प्रैक्टिस Patna में है, Patna के बोरिंग रोड में मेरा प्रैक्टिस है, मेरा क्लिनिक है जहाँ पर थेरेपी होता है। इसके अलावा मैं पारस हॉस्पिटल में ऑपरेशन करता हूँ और वहाँ पर पेशेंट भी देखता हूँ।
Patna में बोरिंग रोड में कहाँ पे, कौन से लोकेशन में जो आपसे संपर्क कर सके डायरेक्ट?
हाँ, Patna में बोरिंग रोड, बोरिंग रोड में माँ भगवती कॉम्प्लेक्स के पीछे मेरा क्लिनिक है, सुदामा भवन के ग्राउंड फ्लोर पे।
तो देखिए, ये थे हमारे साथ डॉक्टर साहब और उन्होंने साफ तौर से कहा कि कोई भी बच्चा जो उम्र सीमा है 4 साल के अंदर तक ही वो जो है इलाज अगर होता है तो उस वो बेहतर तरीके से आम बच्चों की तरह सुन सकता है और बोल भी सकता है और स्कूल भी जा सकता है। तो यानी तमाम उपाय इनके पास है, लेकिन आप एक समय और उम्र है जो उसको पेरेंट्स को फॉलो करना होगा और उसके बाद जो है उनसे डॉक्टर साहब से संपर्क करके उन तक पहुँचे और इलाज करवाएं। और बेहतर इलाज, अगर आपके पास पैसे भी नहीं हैं तो भी आपका इलाज बच्चे का अच्छे तरीके से होगा।
ऐसे ही तमाम खबरों के लिए आप बने रहे HD News के साथ और देखते रहे।
आशीर्वाद इजीकॉन ग्रुप, भरोसे का दूसरा नाम। हम सिर्फ घर नहीं, खुशियां भी बनाते हैं। आशीर्वाद रोज वैली, जिसमें है premium flats with all modern amenities. Patna में लेना चाहते हैं अपने सपनों का आशियाना तो कीजिए हमारे इन नंबरों पर संपर्क।